तो ये है सबसे बड़ा कंपैरिजन वीडियो। आज हमारे पास है Marrow, Prepladder और डैम्स। तो ये सब हमने इकट्ठा कर लिया है, किसी को हमने उधार ले लिया है, किसी को हमने चोरी कर लिया है, सिर्फ आपको दिखाने के लिए कौन सा स्मूथ है, कौन सा क्रिस्पी है।
क्या बोला तूने?
तो मैं फाइनल ईयर MBBS स्टूडेंट हूँ, लेकिन जब मैं फर्स्ट ईयर में था, it was 2018, तब NEET PG प्रिपरेशन के लिए ऑफलाइन फिजिकल क्लासेस होती थी और उसमें लीडिंग थी डैम्स क्लासेस। ऐसा नहीं है कि ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म नहीं होते थे, लेकिन इतने पॉपुलर नहीं थे। फिर जब 2020 में कोविड पेंडेमिक आया और उसकी वजह से लॉकडाउन लगा, तो इन ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म्स की ज़रूरत बढ़ गई और तब लीड करने लगे दो प्लेटफॉर्म जिनका नाम है Prepladder एंड Marrow. ये दोनों प्लेटफॉर्म आपको ऐप्स के ज़रिए pre recorded video lectures provide करते हैं और भी बहुत कुछ सर्विस देते हैं, जैसे कि नोट्स, क्वेश्चन बैंक एंड बहुत कुछ। वेल, ऑफलाइन क्लासेस के कंपैरिजन में ये ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म्स काफ़ी इजीली एक्सेसिबल होते हैं और यूज़र फ्रेंडली भी होते हैं, क्योंकि ये प्री रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स आप जब मर्जी देख सकते हो। आप ट्रैवल कर रहे हो, क्लास में बैठे हो, खाली बैठे हो, हगने बैठे हो, जब मर्जी चाहो आप ऐप खोलकर इन वीडियो लेक्चर को एक्सेस कर सकते हो। और इसी की वजह से इन ऐप्स की इंपॉर्टेंस बढ़ी है और साथ में बढ़ी है ये कन्फ्यूज़न भी कि कौन सा ऐप आपके लिए बेस्ट है, कौन सा ऐप हम खरीदें। बट इस वीडियो में मैं आपकी सारी कंफ्यूजन दूर करने वाला हूं। तो हम Prepladder एंड Marrow को इन छह बड़े पॉइंट्स में कंपेयर करेंगे और ये छः के छः पॉइंट्स काफ़ी ज़रूरी हो जाते हैं ये डिसाइड करने के लिए कि आपके लिए कौन सा ऐप बेस्ट है। वीडियो के एंड में हम देंगे एक फाइनल कंक्लूजन सो that आपकी कंफ्यूजन बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो अब बात कर लेते हैं सबसे पहले पॉइंट की, जो है प्राइस। वेल, प्राइस की बात करें तो Marrow में आपको दो प्लान्स मिलते हैं, जो है 12 मंथ और 18 मंथ, जिसमें 12 मंथ का प्राइस है 35,000 और 18 मंथ का प्राइस है 48,000। और अगर हम Prepladder के साथ कंपेयर करें, Prepladder में आपको दो नहीं करीब सात ऐसे प्लान्स मिल जाएंगे जो शुरू होते हैं तीन महीने से और ख़त्म होते हैं छः साल तक। और अगर दोनों को कंपेयर किया जाए तो Prepladder में आपको 12 मंथ का प्राइस पड़ता है 31,500, जो करीब करीब दोनों में सेम है। लेकिन जो Prepladder का 18 मंथ का प्राइस है वो है 37,500, जो कि करीब 10,000 कम है Marrow से, और ये काफ़ी बड़ा डिफरेंस हो जाता है। इवन आपको Marrow में 48,000 में 18 मंथ का प्लान मिलता है और करीब इतने ही प्राइस में Prepladder में आपको तीन साल का प्लान मिल जाता है, जो काफ़ी बड़ा डिफरेंस हो जाता है। वेल, इसी के साथ मैं एक और बात मेंशन करना चाहूँगा कि इन सभी प्लान्स में आपको MBBS के सारे के सारे सब्जेक्ट्स मिलते हैं, लेकिन अगर आपको कोई पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट चाहिए या फिर दो सब्जेक्ट चाहिए, बाकी सब्जेक्ट आप बुक्स वगैरह से करना चाहते हैं, तो वो वाला फीचर आपको Prepladder में मिल जाएगा। आप कोई भी एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट खरीद सकते हो अलग से, लेकिन Marrow में ये फीचर मिसिंग है, आपको सारे के सारे सब्जेक्ट एक साथ ही खरीदने पड़ेंगे। तो अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, जो है लैंग्वेज। तो अगर आपने प्लान्स खरीद लिए हैं और आप वीडियो लेक्चर्स देख रहे हो लेकिन आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है लैंग्वेज को लेकर, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो Marrow में अगर बात करें तो हमें एक लैंग्वेज मिलती है जो है इंग्लिश। इंग्लिश में आपको सारे के सारे वीडियो लेक्चर मिल जाएंगे। लेकिन अगर बात करें Prepladder की, तो वहाँ पे आपको दो लैंग्वेज ऑफर की जाती हैं, जो है इंग्लिश एंड इंग्लिश।
तो इंग्लिश तो आपको पता ही है, लेकिन इंग्लिश में कुछ ऐसा कंसेप्ट है कि आपको हिंदी और इंग्लिश का मिक्सचर होता है, उसमें समझाया जाता है। वैसे काफ़ी ऐसे लोग होते हैं जिनको इंग्लिश में ज़्यादा समझ नहीं आता है, जिनमें से मैं भी एक हूँ, तो वो इंग्लिश को प्रेफर कर सकते हैं, आपको हिंदी में भी समझने को मिलता है Prepladder में। तो अब आता है तीसरा पॉइंट जो है वीडियो लेक्चर। वेल हम सब इन दोनों ही ऐप्स को मेनली वीडियो लेक्चर्स के लिए ही परचेज करते हैं, तो वीडियो लेक्चर्स की क्वालिटी काफ़ी मैटर करती है। बट इन दोनों ही ऐप्स में आपको इंडिया की पॉपुलर टीचिंग फैकल्टी मिल जाएगी और दोनों के वीडियो लेक्चर्स काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस है, Marrow में आपको काफ़ी डिटेल्ड वीडियो लेक्चर्स दिए गए हैं जो लेंथी भी है, लेकिन Prepladder में आपको जो वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं वो काफ़ी क्रिस्प एंड कंसाइज होते हैं और साथ में उसमें कंसेप्चुअल डेप्थ भी होती है। तो अगर आप वीडियोस को ज़्यादा टाइम दे सकते हो, आपके पास इतनी रिटेंशन पावर है, तो आप Marrow के साथ जा सकते हो। लेकिन अगर आप शॉर्ट टाइम में सब करना चाहते हो तो आप Prepladder के साथ जा सकते हो। तो फोर्थ पॉइंट है नोट्स। अगेन दोनों ही ऐप में आपको काफ़ी अच्छे नोट्स मिल जाते हैं, लेकिन एक मेजर डिफरेंस है, Marrow में आपको थोड़े डिटेल एंड लेंदी नोट्स मिलते हैं और अगर Prepladder की बात करें उसमें आपको थोड़े कंसाइज नोट्स मिलते हैं जो रिवीजन के लिए मेरे ख्याल से काफ़ी बेस्ट रहते हैं। और Prepladder के जो नए वाले नोट्स हैं 4.0, उसमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी दिए गए हैं, जैसे कि prep nuggets, how to remember box, previous year question के अलग से बॉक्स मिल जाता है, तो ये भी काफ़ी यूजफुल है। अब बात करते हैं फिफ्थ पॉइंट की, जो है question bank. Well question bank दोनों ही ऐप में अच्छे हैं, दोनों ही ऐप्स में काफ़ी वाइड रेंज ऑफ क्वेश्चन दिए गए हैं। NEXT के हिसाब से देखा जाए तो Prepladder में आपको क्लिनिकल बेस्ड क्वेश्चन भी मिल जाएंगे। वेल वहीं अगर NEET PG स्ट्राइक रेट की बात करें तो दोनों ही ऐप की अबव 90% स्ट्राइक रेट है, जो काफ़ी अच्छी है। तो अब आता है लास्ट मेजर पॉइंट, वो है ऐप फीचर्स। दोनों ही ऐप में आपको भर भर के फीचर्स मिल जाएंगे जो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, मतलब यूज़र फ्रेंडली होते हैं, आपकी NEET PG preparation काफ़ी इजी बना देते हैं। लेकिन एक जो मेजर डिफरेंस है वो है ऐप अपडेट्स में। तो ऐप अपडेट्स में काफ़ी मेजर डिफरेंस रहा है दोनों ऐप्स में। तो Marrow की बात करें उसमें काफ़ी फ्रीक्वेंट अपडेट नहीं आते हैं, लेकिन जो भी अपडेट आते हैं वो काफ़ी मेजर होते हैं। लेकिन अगर Prepladder की बात करें तो उसमें काफ़ी फ्रीक्वेंटली अपडेट्स दिए जाते हैं, जो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। ये थे सभी के सभी छः पॉइंट्स। तो अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन की। वेल, मुझे लगता है कि आप सबने अब तक कंक्लूड कर लिया होगा कि कौन सा ऐप आपके लिए बेस्ट है। लेकिन अगर मैं NEET PG की बात करूं तो मैंने काफ़ी सारे इंटरव्यूज देखे NEET PG टॉपर्स के, जिसमें मुझे पता चला NEET PG preparation के मेथड सबके अलग होते हैं। लेकिन एक बात जो सब में कॉमन थी वो ये थी कि NEET PG की तैयारी में जो आपको नोट्स चाहिए वो काफ़ी प्रिसाइज और कंसाइज होने चाहिए, जिससे आपकी रिवीजन जल्दी हो सके। और उस चीज़ में मुझे Prepladder के नोट्स काफ़ी सही लगे, जो रिवीजन के लिए काफ़ी अच्छे रहते हैं। तो गाइज इसका कंक्लूजन मैं आप सब पे छोड़ रहा हूँ। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, मुझे Instagram पे जरूर फॉलो करना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलेंगे NEXT वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।